नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, इस चैनल पर डेली सुबह एक और वीडियो अपलोड करते हैं जिसमें बिहार एसएससी में अब तक पूछा गया सभी प्रश्नों का सब्जेक्ट वाइज स्टडी कर रहे हैं। साथ में वीवीआई एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बता रहे हैं जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। इस सीरीज में मार्केट के सभी महत्वपूर्ण पब्लिकेशन के सेटों का फास्ट प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महासागरीय गतिविधि को संदर्भित नहीं करता है? यानी कि महासागरीय गतिविधि कौन सा नहीं है? तो तरंग और ज्वार भाटा और धाराएं, ये सब क्या है? महासागरीय गतिविधि है, लेकिन ये जो परावर्तन है ये महासागरीय गतिविधि नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया ए। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य असम की चाय जनजातियों द्वारा किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है यह झूमुर जो है नृत्य असम की चाय जनजातियों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है कि the other side of silence voices from the partition of India नामक पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। तो इस पुस्तक के लेखक है ये उर्वशी बुटालिया है ना। क्वेश्चन है फिर से समझिए, पुस्तक का नाम है the other side of silence voice from the partition of India, पुस्तक के लेखक है उर्वशी बुटालिया। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन एक संविधा संधिपाद है? इनमें से कौन एक संधिपाद है? तो संधिपाद है इसमें से सहस्त्रपाद, ये संधिपाद है। प्रतिवर्ष भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारतीय सेना दिवस पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। भारत में ब्रिटिश राज्य के संस्थापकों में से एक रॉबर्ट क्लाइव किस वर्ष भारत आया था? तो रॉबर्ट क्लाइव जो है ये भारत आया था सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? तो इसमें कब्जा संधि जो है कंधा है, अचल संधि कोहनी है, कोहनी, और धुराग्र संधि ये सिर गर्दन, ये वाला सही है। करेक्ट आंसर हो गया सी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नदियों को आपस में जोड़ने वाली प्रथम परियोजना है? तो नदियों को आपस में जोड़ने वाली प्रथम परियोजना है केन बेतवा परियोजना। निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व वाद्य यंत्र है? तो स्ट्रिंग्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इसमें से कौन सा है? तो ये है जंतर। नेक्स्ट है कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था? तो ये थे सुभाष चंद्र बोस जी, जो अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिए थे। समष्टि अर्थशास्त्र के जनक कौन है? तो मेनार्ड कीन्स जो है ये समष्टि अर्थशास्त्र के जनक है। नेक्स्ट है ऊँटों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो उनका गोबर सूखा होता है, ये सही है, और वे थोड़ी मात्रा में मूत्र का विसर्जन करते हैं, ये भी सही है। वे बहुत, उन्हें बहुत पसीना आता है, ये गलत है, है ना। इसका पूछा गलत कौन सा है? वे स्थलीय आवासों में रहते हैं, ये भी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया सी। नेक्स्ट है कि 1915 में दक्षिण अफ्रीका को भारत आने, दक्षिण अफ्रीका से भारत आने के बाद महात्मा गांधी ने किसकी सलाह पर भारत देश और जनता को समझने के लिए पूरे एक वर्ष तक भारत की यात्रा करने का फैसला किया? तो वो किनके सलाह पर? तो गोपाल कृष्ण गोखले के सलाह पर किए थे वो ना। इसका करेक्ट आंसर हो जाता है option number B, Gopal Krishna Gokhale, जो कि गांधी जी के गुरु थे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना डैश को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में पेश किए गए ये उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ये 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। नेक्स्ट है कि किस वर्ष से कबड्डी को एक पूर्ण खेल के रूप में एशियाई खेलों में शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये 1990 में कबड्डी को एक पूर्ण खेल के रूप में एशियाई में खेलों, एशियाई खेलों में शामिल किया गया है। नेक्स्ट है कि 1932 में महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के भारत की निर्वाचन प्रणाली को जातिगत आधार पर पृथक करने के फैसले के विरोध में किस जेल में भूख हड़ताल की थी? तो ये यरवदा जेल में भूख हड़ताल किया था। यरवदा जेल का पुणे के यरवदा जेल में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन 1928 में भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने वाले कांग्रेसी नेताओं में से एक थे? तो ये थे मोतीलाल नेहरू, जो कि 1928 में भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने वाले कांग्रेसी में से एक थे। 1944 में इम्फाल की लड़ाई ब्रिटिश सेना और डैश सेना के बीच हुई थी। तो 1944 में जो है ना इम्फाल की लड़ाई जो है वो ब्रिटिश और ये जापानियों के बीच हुआ था। नेक्स्ट है कि उड़ीसा के किस जिले में पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी स्थित है? तो उड़ीसा के कोरापुट जिले में पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी स्थित है। निम्नलिखित में से किसे भारत के लिए शीर्ष स्तर की संस्था के रूप में स्थापित किया गया है? तो राष्ट्रीय आवास बैंक को है ये भारत के लिए शीर्ष स्तर की संस्था के रूप में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है कि ओलंपिक गोल्फ टूर्नामेंट में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ओलंपिक गोल्फ टूर्नामेंट में भाग लेने वाली प्रथम महिला थी ये अदिति अशोक। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल है? तो खरीफ की फसल है इसमें से ये मूंगफली जो है ये खरीफ की फसल है, बाकी मटर, कद्दू और गेहूं ये सब रबी की फसल है। नेक्स्ट है वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। बैरोमीटर की खोज किसने किया था? बैरोमीटर का आविष्कार किया था टोरिसेली ने। 1932 में महात्मा गांधी और डैश के बीच पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो पूना पैक्ट किन के किन बीच हुआ? तो 1932 में ये महात्मा गांधी और ये भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था। नेक्स्ट है कि अपसा अपस्मार यानी मिर्गी से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क जो है ये प्रभावित होता है। नेक्स्ट है नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में डैश से निकलती है, तो अमरकंटक से पहाड़ी से निकलती है। भारतीय रिजर्व बैंक ने रुपये के प्रतीक को निम्नलिखित में से किस वर्ष अपनाया है? तो 2010 में अपनाया था। और रुपये का जो चिन्ह है वो किसने दिया था? तो आई I T के छात्र थे ये उदय कुमार दिया था। हिल पैलेस संग्रहालय देश में स्थित है, तो हिल पैलेस संग्रहालय है केरल में। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक के वर्गीकरण के अनुसार जुलाई 2019 तक उच्च मध्यम आय वाले देशों में प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय अमेरिकी डॉलर में देश के बीच होता है, तो तीन हज़ार नौ सौ छियानवे डॉलर से बारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर डॉलर के बीच होता है। भारत में पीर बुधान का मेला प्रतिवर्ष कहाँ लगता है? तो पीर बुधान का मेला लगता है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेशों की घोषणा करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसके पास है? तो अनुच्छेद 123 के तहत भारत के राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। और राज्य के जो राज्यपाल है वो किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है? तो जो ये एक दो तीन है ना, इसको एक को बीच में कर देते हैं, यानी दो एक तीन है ना, दो एक तीन यानी दो अनुच्छेद दो सौ तेरह के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है। और ये एक को जब इधर ला देते हैं यानी सीरियल में एक दो तीन, तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है? तो सबसे पुराना है विमिल्टन, ठीक है। अगर पूछा जाए कि सबसे पहले साल में कौन सा होता है, सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन होता है, फिर विमिल्टन, फिर यूएस ओपन सबसे लास्ट में होता है। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे भारी गैस है? तो रेडोन जो है ये सबसे भारी गैस है ना, सबसे भारी गैस है रेडोन। सबसे भारी धातु पूछता है तो ओस्मियम है। नेक्स्ट है कि महान बल्लेबाज और कमेंटेटर डीन जोन्स, जिनका निधन 24 सितंबर 2022 को हृदय गति के रुक जाने के कारण हुआ था, वो अपने खेल के दिनों में देश का प्रतिनिधित्व करते थे। यानी कि डीन जोन्स जो है वो किस देश के थे? तो ये न्यूजीलैंड के थे। नेक्स्ट है कि राज्य अधिकार के लिए मुगलों ने किस विरासत का अनुसरण किया था? तो राज्य अधिकार के लिए मुगलों ने ये अनुसरण किया था किसका? सहदायिक विरासत का अनुसरण किया था। नगर निगम की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो महापौर करता है। नेक्स्ट है, नवंबर 2020 में निम्नलिखित में से कौन बिहार के मुख्यमंत्री बने थे? तो वो नीतीश कुमार जी हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा मृदा निर्माण का कारक नहीं है? तो मृदा निर्माण का कारक नहीं है ये अकार्बनिक सामग्री की भूमिका, ये मृदा निर्माण का कारक नहीं है। देखिए अकार्बनिक सामग्री की भूमिका नहीं होती है, बल्कि होता है वो कार्बनिक सामग्री की भूमिका होता है। बाकी जलवायु कारक ये भी होता है, मृदा निर्माण के कारक है और जनक सेल की प्रकृति भी है, यानी इसका आंसर सी है। नेक्स्ट है अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सैनिकों के लिए एक नए सैनिक नगर का निर्माण कराया जिसका नाम डैश था, तो वो था सिरी, है ना। सिरी का किला का निर्माण किसने कराया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने ही कराया था। नेक्स्ट है कि द गोल्डन बोट नामक पुस्तक किसने लिखी? तो गोल्डन बोट पुस्तक के लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर है। गोरा के लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर है। गीतांजलि के लेखक भी रविंद्रनाथ टैगोर है। नेक्स्ट है कि सूफी उत्साह उस्ताद अपनी सभाओं को अपनी खानकाहों में आयोजित करते थे जिन्हें डैश कहा जाता था। तो सूफी उस्ताद का जो है जहाँ पर आप सभा करता था उसे धर्मशाला कहा जाता था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, 42 में है कि कौन सा देश दुनिया का अग्रणी नार्को टेस्ट बन गया है? तो सबसे ज़्यादा नार्को टेस्ट कहाँ हुआ? तो वो है, इसका करेक्ट आंसर है सीरिया, है ना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 10,900 करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास और राष्ट्र को समर्पित किया? तो ये किया गया है असम में। नेक्स्ट है कि भारतीय उच्च आयोग ने किस देश में अपना 16वां वीजा आवेदन केंद्र खोला है? तो 16वां वीजा आवेदन केंद्र खोला है बांग्लादेश, बांग्लादेश में खोला गया है। Femina Miss India World, Miss India World 2023 का ताज किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये नंदनी गुप्ता ने जीती थी। नेक्स्ट है कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने भारतीय संविधान के निर्माता की 132वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए किस शहर में भीमराव अंबेडकर की 125 फुट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में। नेक्स्ट है कि जी ट्वेंटी में कृषि प्रमुख वैज्ञानिक की 12वीं बैठक 17 से 19 अप्रैल 2023 को किस शहर में आयोजित होने वाली है? तो कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों की जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है ये हुआ था वाराणसी में। विश्व चगास रोग दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? विश्व चगास रोग दिवस ये 14 अप्रैल को हर वर्ष मनाया जाता है और 14 अप्रैल को ही भी, जो भीमराव अंबेडकर जयंती है वो 14 अप्रैल को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देशों में बालिकातन नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू किया गया है? तो किन देशों ने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा है ना, बालिकातन नामक संयुक्त अभ्यास जो है ये अमेरिका और फिलीपींस के बीच है। कजाकिस्तान ने अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल श्रेणी में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो ये है अमन सहरावत, है ना। अमन सहरावत जो है अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो इसमें जो स्कैनर है ये आउटपुट डिवाइस नहीं है, ये क्या है, इनपुट डिवाइस है ना। बाकी जो मॉनिटर है, प्रिंटर और स्पीकर, ये सब आउटपुट डिवाइस है। निम्नलिखित में से किसकी कमी से वर्णांधता और कमज़ोर दृष्टि की समस्या होती है? तो वर्णांधता यानी कि ये जो रतौंधी रोग होता है वो किसकी कमी, विटामिन ए की कमी से होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित हस्तियों में से किसे कुष्ठ रोग उन्मूलन के क्षेत्र में योगदान के लिए 2018 में गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये आ, ये सासा काबा को, है ना। सासा काबा को 2018 में गांधी शांति पुरस्कार दिया गया था। चुंबकीय फ्लक्स की एसआई क्या क्या है? तो वेबर है। नेक्स्ट है कि क्रायोजेनिक इंजन में ईंधन के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ईंधन के रूप में क्रायोजाई क्रायोजेनिक इंजन में इंजन में ईंधन का प्रयोग, ईंधन के रूप में तरल ऑक्सीजन और तरल हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कंप्यूटर वायरस दस्तावेज की फॉर्मेटिंग को नुकसान पहुंचाता है और इसे एडिट करने की अनुमति नहीं देता है? तो ये है माइक्रो वायरस, है ना। माइक्रो वायरस जो है ये कंप्यूटर वायरस जो है कि दस्तावेज की फॉर्मेटिंग को नुकसान पहुंचाता है और इसे एडिट करने की अनुमति नहीं देता है, माइक्रो वायरस। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सेप्रोफाइटिक कवक है? तो सेप्रोफाइटिक कवर है, कवक है इसमें पेन, पेनिसिलियम, है ना, पेनिसिलियम, पेनिसिलियम है। नेक्स्ट है एक जो इसमें क्या है ई बी यानी कि एक्साबाइट के बराबर होता है। तो एक, एक एक्साबाइट किसके बराबर होता है? तो ये होता है दस सौ चौबीस पेटाबाइट बराबर एक एक्साबाइट होता है। देखिए ऐसे में होता है कि सीरियल में कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक ना। अब जैसे कि पहला है, ऐसे समझ लीजिए के बी है, उससे बड़ा है एम बी, दस सौ चौबीस के बी बराबर हो जाता है एक एम बी, और फिर दस सौ चौबीस एम बी बराबर हो गया एक जी बी, ठीक है। फिर जी बी से बड़ा हो जाता है टेराबाइट टी बी, और उससे बड़ा होता है फिर पेटाबाइट, फिर हो गया एक्साबाइट, और उससे बड़ा हो जाता है योटाबाइट, नहीं एक्साबाइट के बाद होता है जेटाबाइट, उसके बाद होता है योटाबाइट, योटाबाइट है, यू आई बी योटाबाइट, ठीक है। तो क्या हुआ, दस सौ चौबीस पेटाबाइट बराबर हुआ था एक एक्साबाइट, ठीक है। इसे याद कैसे रख लेना है, देखिए सबसे छोटा हुआ के, के, K B, M B, G B, T B, उसके बाद उससे बड़ा है पेटाबाइट और उसके बाद एक्साबाइट, जेटाबाइट, योटाबाइट। इसे याद रखना है। ऐसे देखिए कम गिट्टी है ना, कम गिट्टी यानी कम से हो गया किलोबाइट, मो से हो गया मेगाबाइट, कम गिट्टी यानी कि गीगाबाइट, टेराबाइट, तो कम गिट्टी हो गया चार, ठीक है ना, कम गिट्टी किलोबाइट, मेगाबाइट, गिट्टी यानी कि गीगाबाइट और टेराबाइट, और कम गिट्टी पेटाबाइट, पेटाबाइट यानी कि वो पीवी हो गया पेटाबाइट, और कम गिट्टी पेटाबाइट ये जो कितना हो गया पाँच और तीन है, फिर एक्स जेड वाई है ना, एक्स वाई जेड नहीं, यहाँ है एक्साबाइट, एक्स से हो जाएगा एक्साबाइट, और जेड वाई करना है जेटाबाइट और योटाबाइट, सबसे बड़ा क्या हो गया योटाबाइट। तो ऐसे याद रख लेना है। कंप्यूटर की जो क्षमता मापने की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, बिट होती है ना, एक आती एक बाइट बराबर होता है आठ बिट के बराबर होता है। नेक्स्ट है कि वाहनों में रियर व्यू यानी कि पीछे के दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल दर्पण का। और गाड़ी के जो हेडलाइट में है वो किस, वो किस में, वो क्या होता है, वो अब अवतल दर्पण का प्रयोग उसमें किया जाता है। किस ताप पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, तो दो सौ सतहत्तर केल्विन पर होता है। देखिए जल का घनत्व सबसे अधिक किसमें होता है, चार डिग्री सेल्सियस में अगर देखेंगे चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, तो सेल्सियस में जो न्यूनतम तापमान होता है वो जीरो डिग्री होता है, और केल्विन में होता है दो सौ तिहत्तर होता है। तो ये सेल्सियस में अगर देखें तो चार आगे बढ़ा है तो अधिकतम तापमान हुआ, तो वही दो सौ तिहत्तर में चार जोड़ देते हैं, दो सौ सतहत्तर केल्विन पर अधिकतम तापमान हो जाता है। नेक्स्ट है कि सूर्य के वास्तव में क्षितिज के ऊपर से गुजरने और हमारे द्वारा पृथ्वी पर इसकी छवि देखे जाने में सक्षम होने के बीच का समायांतर है, तो कितना दो मिनट है। ग्रेनाइट चट्टान किस प्रकार की चट्टानें हैं, तो ये आग्नेय चट्टानें हैं। नेक्स्ट है कि इसरो द्वारा जी एस एल वी वाहन पर लॉन्च किए गए नवीनतम भूस्थिर संचार उपग्रह का नाम बताएं, जिसे विशेष रूप से भारतीय वायुसेना के लिए उसकी संचार क्षमताओं को बढ़ाने के लिए बनाया गया है, तो यह है जी सेट सेवन ए। नेक्स्ट है कि कोशिका का वह बाह्यतम आवरण कौन सा है जो कोशिका के अवयवों को उसके बाह्य वातावरण में अलग करता है, तो यह है प्लाज्मा झिल्ली, है ना। कोशिका का वह बाह्यतम आवरण कौन सा है, तो वह है प्लाज्मा झिल्ली, जो कि कोशिका के अवयवों को उसके बाह्य वातावरण में अलग करता है। कोशिका की खोज किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने। कोशिका के केंद्र की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा दुर्-, दुर्घटना बस या इरादतन रूप से डेटा के अनधिकृत व्यक्तियों के सक्षम समक्ष प्रकटीकरण या तो अनाधिकृत संशोधन या नष्ट किए जाने से संरक्षकों को संदर्भित करता है, तो यह है डेटा सुरक्षा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक बहुमुखी तत्व है जो सभी सजीवों और हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली कई चीज़ों का आधार बनाता है? तो ये क्या है, कौन सा तत्व एक बहुमुखी तत्व है जो सभी सजीवों और हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली कई चीज़ों का आधार बनाता है? तो यह है कार्बन, है ना, कार्बन इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से एक इनपुट डिवाइस है? तो इनपुट डिवाइस इसमें से कौन सा हो जाएगा, माउस, है ना, माउस जो है इनपुट डिवाइस है, बाकी जो स्पीकर, प्रिंटर और मॉनिटर ये सब आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट है कि उन पशुओं को क्या कहा जाता है जो पौधों और पशुओं दोनों को खाते हैं, तो वो सर्वाहारी कहलाता है। कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी कौन सी होती है? तो रैम जो होती है प्राथमिक मेमोरी होती है। रैम का फुल फॉर्म पूछा जाता है ना, रैंडम एक्सेस मेमोरी। एक होता है रीड, एक होता है रोम, एक हो गया रैम, एक होता है रोम। रोम का फुल फॉर्म हो जाता है रीड ओनली मेमोरी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, विसरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा, विसरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा ऑक्सीजन पूरी प्लाज्मा झिल्ली में जा सकती है। नेक्स्ट है अक्टूबर 2020 में बोस्टन को के बोस्टन के इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान ओम पुरी को दिया गया था। 2021 में महिला दिवस के अवसर पर नीता अंबानी ने महिलाओं के लिए डेस नामक एक सोशल मीडिया और नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म की शुरुआत की। तो ये क्या हर सर्किल है ना, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो हर सर्किल नामक एक सोशल मीडिया और नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म के शुरुआत किया था। नेक्स्ट है कि वैश्विक स्तर पर विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है तीन जून को। डब्ल्यू टी ओ एक वैश्विक संगठन है। डब्ल्यू टी ओ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला लिखा है कि इसका पूर्ण रूप वर्ल्ड ट्रांसपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये गलत है क्योंकि जो ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है ये कि व्यापार से संबंधित है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, तो यही गलत है इसका। नेक्स्ट है कि 2021 की गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया था। वह उत्तर प्रदेश को यह पुरस्कार डैश द्वारा दिया गया था, तो ये किरण रिजिजू द्वारा दिया गया था। 2024 का जो है गणतंत्र दिवस का सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किसे मिला है? तो उड़ीसा को मिला है। भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन मंत्री परिषद का गठन नहीं करते हैं? तो मंत्री परिषद का गठन नहीं करता है ये जो स्थानीय सरकार के मंत्री हैं, ये मंत्री परिषद का गठन नहीं करता है। नेक्स्ट है कि जनवरी 2021 में शुरू की गई प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तीसरे चरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो तीसरे चरण के संदर्भ में गलत है कि इसका लक्ष्य 2020 से 2030 तक के की योजना अवधि में 8 लाख उम्मीदवारों के प्रशिक्षण प्रदान करना था। ठीक है, ये गलत है। बाकी जैसे ये है कौशल भारत यानी स्किल इंडिया के तहत कुल कुशल पेशेवरों का एक मजबूत समुच्चय पूल बनाने के लिए 200 से अधिक औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों ने प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3 के अंतर्गत शुरू किया गया, ये सही है। और इससे देश भर के 600 जिलों में शुरू किया गया था, ये भी सही है। यह कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा संचालित किया गया था, ये भी सही है। नेक्स्ट है कि चंद्रयान 2 22 जुलाई 2019 को प्रक्षेपित किया गया था। इसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इस ये है कि ऑप्शन नंबर ए, इस मिशन का लक्ष्य चंद्रमा के उत्तरी ध्रुव को खोज करना था, ये गलत है। ठीक है, बाकी ये इसरो द्वारा विकसित दूसरा चंद्रयान था मिशन, ये सही है। श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था, ये भी सही है। और यह ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर को एक साथ ले गया था, ये भी सही है। नेक्स्ट है, हमें सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी का आकलन करते समय केवल तैयार माल के मूल्य पर विचार करना चाहिए, क्योंकि क्योंकि तैयार माल के मूल्य में पहले से ही मध्यवर्ती माल का मूल्य शामिल होता है। नेक्स्ट है कि औरंगजेब के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो औरंगजेब के संबंध में ये गलत है कि वह शाहजहां और मुमताज़ का दूसरा पुत्र था, ये गलत है क्योंकि ये शाहजहां का छठा पुत्र था। नेक्स्ट है कि चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। भारतीय इतिहास में उनके शासन के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में गलत है कि बैरम खां उनका सबसे अच्छा सहयोगी, संरक्षक और मार्गदर्शक कहा था, ये गलत है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, क्योंकि ये बैरम खां जो है ये अकबर का संरक्षक था। नेक्स्ट है कि महामारी के कारण 2020 में किस ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन नहीं हो सका था? तो विम्बलडन खेले जो दो हज़ार बीस में नहीं हुआ था। नेक्स्ट है कि जालियांवाला बाग की घटना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला है कि जालियांवाला बाग की घटना चौरी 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 चौरा की घटना के बाद हुई थी, जिसमें प्रदर्शनकारियों का एक बड़ा समूह पुलिस के साथ भिड़ गया था। तो ये गलत है। इसमें लिखा है कि जालियांवाला बाग की घटना चौरी चौरा घटना के बाद हुआ था, ये गलत इसलिए कि जालियांवाला बाग जो है ये पहले हुआ था, है ना, 1919 में हुआ था ये, और चौरी चौरा जो है 1922 में हुआ था। तो ये आंसर इसका गलत है। नेक्स्ट है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें है कि पहला है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को पहला स्वतंत्रता संग्राम माना जाता है, ये सही है। भगत सिंह, सुखदेव गुरु और राजगुरु, सुखदेव और राजगुरु को 1931 में फांसी दिया गया था, ये भी सही है। साइमन कमीशन 1928 में बॉम्बे पहुंचा था, ये भी सही है। तो शेख मुजीबुर्रहमान ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ये गलत है। नेक्स्ट है 85, हैदराबाद के चार मीनार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो हैदराबाद के चार मीनार के संबंध में यह शहर में प्लेग के अंत को चिन्हित करता है, ये सही है। इसे पंद्रह सौ इक्यानवे में मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बनवाया था, ये भी सही है। और मेहराब कमरों के चार मंजिलों और मेहराबों की दीर्घा को सहारा देते हैं, ये गलत है। ठीक है, हैदराबाद के चार मीनार के बारे में ये गलत है। बाकी यह उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम की ओर उन्मुख चार भव्य मेहराबों पर बसाया बनाया गया है, ये सही है। ठीक है, है ना। यह उत्तर, पूर्व, पश्चिम और पूर्व और पश्चिम की ओर उन्मुख चार भव्य मेहराबों पर बनाया गया है। और ये देखिए एक चार मीनार है, ये हैदराबाद में, एक है झूलता मीनार, तो वो अहमदाबाद में, ये भी ध्यान रखना है। तो अब यहाँ से क्या मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन शुरू होता है। तो दोस्तों इस तरह से सेट नंबर 15 का जीके और साइंस का पूरा 85 क्वेश्चन होता है समाप्त। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें।